हेलो बच्चों, welcome. सो बच्चों, आज अपन शुरू कर रहे हैं एक नया chapter anatomy of flowering plant, यानी Plant anatomy. यहां इस चैप्टर में अपन टिश्यूज की स्टडी करेंगे, ठीक है। अपन देखेंगे कि किस टाइप की सेल है, ठीक है, उन सेल के जो जनरल फंक्शन है वो क्या है, सिंपल टिश्यू क्या है, कॉम्प्लेक्स टिश्यू क्या है, Meristematic tissue क्या है, परमानेंट टिश्यू क्या है। तो स्टेप बाय स्टेप अपन सारी चीजों को डिस्कस करेंगे। सो चैप्टर शुरू करने से पहले बच्चों कुछ चीजों का ध्यान रखना। अगर इस बार के पेपर को देखें ना neet को, तो कुछ साइंटिस्ट के नाम भी पूछे गए हैं। तो यहां Plant anatomy शुरू होने से पहले भी एक साइंटिस्ट की ब्रीफ इंट्रोडक्शन दी गई है, कैथरीन इसाउ। कैथरीन इसाउ, जिसका फ्लावरिंग प्लांट के Anatomy में बहुत कंट्रीब्यूशन रहा है। यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया के अंदर प्रोफेसर थी। उसकी जो बुक थी बहुत ही फेमस हुई, anatomy of seed plant, anatomy of seed plant, ये वाली anatomy of seed plant, Catherine Esau, ठीक है, ये बुक थी। इस बुक का नाम भी आपके एनसीईआरटी के अंदर लिखा हुआ है, एनाटॉमी ऑफ सीड प्लांट, ठीक है। इसमें पूरी डिटेल उसने एक एक चीज के बारे में बताया हुआ है कि प्लांट की स्ट्रक्चर जो होती है वो किस तरह से होती है, सारी इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की इमेज के साथ में एक्सप्लेन किया हुआ है। अगर आपको दिखाई दे रही है तो हर एक चीज को डायग्रामेटिकली, हर एक चीज को इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की सहायता से एनालाइज करके उसकी बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेनेशन दी गई है। तो एक इंटरेस्टिंग चैप्टर है बच्चों, मजा आएगा पढ़ने में। सो, शुरू करते हैं, इसकी हिस्ट्री के साथ में शुरू करते हैं। आप साइंटिस्ट के इंट्रोडक्शन जरूर ध्यान में रखिएगा। तो Plant anatomy, Anatomy किसको कहते हैं? Internal organisation of plant. Anatomy upon plant की पढ़ रहे हैं तो प्लांट के बारे में ही बात करेंगे। डिफरेंस क्या होता है हिस्टोलॉजी और Anatomy में? हिस्टोलॉजी माइक्रो Anatomy है। हिस्टोलॉजी क्या है? माइक्रो Anatomy है। यानी आप यूं कह सकते हो कि एक टिश्यू के एक पार्ट की माइक्रोस्कोपिक स्टडी आप कर रहे हो तो आप हिस्टोलॉजी पढ़ रहे हो उसकी, ठीक है। और सिंपल जो इंटरनल ऑर्गेनाइजेशन है वो Plant anatomy है। तो फादर ऑफ Anatomy किसको कहा गया? ग्रू को। फादर ऑफ हिस्टोलॉजी भी एन ग्रू को कहा जाता है। Father of modern plant anatomy Nageli को कहा जाता है। Father of Indian plant anatomy K H Chaudhuri को कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद में टिश्यू टर्म जो है वो भी एन ग्रू ने दी थी, और टिश्यू को आगे <clears throat> दो ग्रुप के अंदर क्लासिफाई किया था कार्ल नागेली ने। अब अगर देखा जाए कि Plant anatomy जो है, Anatomy जो है वो डाइवर्स एनवायरनमेंट में एडेप्टेशन शो करती है। Anatomy मतलब internal organisation, internal structure of plant also show adaptation to diverse environment.
ठीक है ना। सिंपल एग्जांपल, जिन बच्चों ने पढ़ रखा है, जो बच्चे इलेवेंथ के हैं जिन्होंने अभी नहीं पढ़ा उनको इस बारे में आइडिया नहीं होगा। एनुअल रिंग्स बनती है, <clears throat> annual rings बनती है, Secondary growth होती है, ठीक है। सेल की आप आप देखते हो कि अलग अलग मौसम के अंदर, अलग अलग सीजन के अंदर जो एनुअल रिंग्स का कलर होता है वो डिफरेंट होता है, ठीक है। सिंपल एग्जांपल सी फोर और C three plant, C four और सी थ्री प्लांट। जैसे सी फोर प्लांट जो थे उनके अंदर फोटो रेस्पिरेशन से बचने के लिए उन्होंने अपनी Anatomy चेंज करी, क्रेंज Anatomy. क्रेंज Anatomy याद आया ना? जिन बच्चों ने इलेवेंथ पढ़ रखी है, जो टारगेट के बच्चे हैं, उन्हें पता होगा सी फोर प्लांट की लीफ के अंदर क्रेंज Anatomy पाई जाती है, वो फोटो रेस्पिरेशन से बचने के लिए एक एडेप्टेशन है, ठीक है। तो जो इंटरनल ऑर्गेनाइजेशन होता है प्लांट का, इंटरनल Anatomy जो होती है वो डाइवर्स एनवायरनमेंट के लिए साथ में एडेप्टेशन भी शो करती है, उसके अकॉर्डिंग अपने आप को ढालने की टेंडेंसी। भाई अगर अपने लिए एनवायरनमेंट अनफेवरेबल है तो उसके अकॉर्डिंग अगर अपन एडेप्ट हो गए, उसके अकॉर्डिंग ढल गए, तो हमने उसके लिए क्या कर लिया, एडेप्टेशन कर लिया। तो इसी तरह से प्लांट भी किसी भी प्रकार के नुकसान से बचने के लिए, किसी अनफेवरेबल कंडीशन में सर्वाइव करने के लिए एडेप्ट हो जाते हैं, तो उनकी इंटरनल स्ट्रक्चर भी एडेप्ट होती है, इंटरनल Anatomy भी एडॉप्ट एडेप्ट हो जाती है। तो उसे क्या बोलते हैं, उसे क्या बोलते हैं, अनुकूलन बोलते हैं, सिंपल सी बात है। सो, आगे देखिए टिश्यू, बेसिक टर्म्स पर बात कर रहे हैं अपन। टिश्यू क्या है? Group of cell common in origin, जिनका ओरिजिन क्या हो, कॉमन हो, और कॉमन ही उनका फंक्शन हो। हाँ, शेप उनकी अलग अलग हो सकती है, शेप साइज जो है वो छोटा बड़ा हो सकता है, अलग अलग हो सकता है, बट ओरिजिन जो है, ओरिजिन जो है और फंक्शन जो है दोनों के दोनों सिमिलर होंगे। इस तरह के सेल के ग्रुप को टिश्यू कहा जाता है। टर्म टिश्यू जो है वो ग्रू ने दी थी। टर्म टिश्यू किसने दी थी? ग्रू ने दी थी। और स्टडी ऑफ टिश्यू क्या कहलाता है? स्टडी ऑफ टिश्यू हिस्टोलॉजी कहलाता है। और इंटरनल ऑर्गेनाइजेशन की स्टडी क्या कहलाती है? Anatomy कहलाती है। तो हिस्टोलॉजी माइक्रो Anatomy है। हिस्टोलॉजी क्या है? माइक्रो Anatomy है, ठीक है। उसके बाद में टिश्यू जो है वो कार्ल नागेली के द्वारा दो ग्रुप में बांटे गए। इसका स्क्रीनशॉट ले लें बच्चों, <clears throat> फिर अपन बात करते हैं। तो टिश्यू अपन ने देख लिया। टिश्यू क्या होता है? ऐसी सेल का ग्रुप जो फंक्शन और ओरिजिन में सिमिलर हो। सेल का ऐसा ग्रुप जो फंक्शन और ओरिजिन में सिमिलर हो उसे टिश्यू कहते हैं। कार्ल नागेली ने टिश्यू को दो ग्रुप में बांटा था। कार्ल नागेली ने टिश्यू को दो ग्रुप में बांटा था। किस बेसिस पे बांटा था उन्होंने? क्लासिफिकेशन ऑफ टिश्यू जो था, देखो कोई भी क्लासिफिकेशन होता है, कोई भी क्लासिफिकेशन जो होता है उसका कोई बेसिस जरूर होता है। तो देखते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ टिश्यू।
ठीक है, बेसिस क्या है यहां पर? डिवीजन करने की क्षमता। बेसिस क्या है यहां पर? विभाजन की क्षमता, कैपेबिलिटी ऑफ डिवीजन। क्या कहेंगे? कैपेबिलिटी ऑफ डिवीजन, ठीक है, कि उसकी विभाजन करने की क्षमता, उसकी कैपेबिलिटी जो है वो किस तरह की है। तो एक मेरिस्टेमेटिक और एक क्या होता है? परमानेंट, ठीक है ना। तो एक क्या होता है, इस बेसिस पे दो ग्रुप में बांटा था, Meristematic tissue और दूसरा कौन सा? परमानेंट या स्थायी ऊतक, परमानेंट। हिंदी में मेरिस्टेमेटिक को बोलते हैं विभज्योतकीय ऊतक। हिंदी में मेरिस्ट Meristem को क्या बोलते हैं? विभज्योतक कहा जाता है, ठीक है, और परमानेंट को स्थायी कहते हैं। तो अपन एक एक करके डिस्कस करेंगे बच्चों। सबसे पहले अपने पास में पॉइंट है Meristematic tissue. Meristematic tissue क्या होता है? सबसे पहले अगर देखें तो Meristem जो शब्द है, ये मेरिस्टेमेटिक शब्द जो है ये कहां से लिया गया है? ये लिया गया है मेरिस्टोस से। ये कहां से लिया गया है? मेरिस्टोस, जिसका मतलब होता है डिविजिबल, डिविजिबल, ठीक है ना, विभाजन योग्य। भाई ऐसा टिश्यू जो लगातार डिवीजन कर रहा है वो क्या है? मेरिस्टोस है, Meristematic tissue है, विभज्योतकीय ऊतक है जो लगातार विभाजन कर रहा है, जिसमें लगातार विभाजन करने की क्षमता है, वो मेरिस्टेमेटिक है। और परमानेंट जो अपने विभाजन की क्षमता को खो देता है, परमानेंट जो अपना विभाजन करना, उसमें विभाजन होना रुक जाता है या विभाजन की क्षमता खो देता है, उसे परमानेंट या स्थायी ऊतक कहते हैं। जिसमें विभाजन करने की क्षमता होती है उसे विभज्योतकीय या Meristematic tissue कहा जाता है, उसे विभज्योतकीय या Meristematic tissue कहा जाता है, ठीक है। अब इसे फॉर्मेटिव टिश्यू भी बोलते हैं क्योंकि लगातार नई सेल बन रही है, फॉर्मेटिव टिश्यू भी कहते हैं, ठीक है, लगातार नई कोशिकाएं बन रही हैं इसलिए इसे फॉर्मेटिव टिश्यू भी कहा जाता है। तो ये किस तरह का टिश्यू होता है? ये होता है इमेच्योर सेल का ग्रुप होता है। ये कैसा टिश्यू होता है? ये इमेच्योर सेल का ग्रुप होता है। तो group of group of immature cells, immature cells. ये जो कोशिकाएं होती हैं, ये जो कोशिकाएं होती हैं ये मैच्योर सेल नहीं होती हैं। और कॉन्टिन्यूअस स्टेट ऑफ डिवीजन, ये लगातार किसमें होता है? कॉन्टिन्यूअस स्टेट ऑफ डिवीजन में बना रहता है, लगातार विभाजन करता रहता है, कॉन्टिन्यूअस State of division, विभाजन इसमें लगातार होता रहता है। तो पहला पॉइंट ये हुआ कि मेरिस्टेमेटिक इमेच्योर सेल का ग्रुप होता है। दूसरी बात ये हुई कि लगातार डिवीजन की स्टेट में रहता है, डिवीजन की स्टेट में रहता है। अब अगर प्लांट में ग्रोथ के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए, ऐसा तो है नहीं कि सारी की सारी सेल जो है वो डिवीजन कर रही है। भाई जैसे एक मेरी हाइट का प्लांट है, एक छह फीट का प्लांट है, क्या उसमें सारी की सारी सेल डिवीजन कर रही होगी? नहीं, उसमें कुछ परमानेंट सेल भी होंगी और कुछ जो होंगी वो मेरिस्टेमेटिक सेल भी होंगी। तो एनिमल्स के सॉरी प्लांट के अंदर स्पेसिफिक रीजन्स होते हैं, ठीक है ना। अगर आपको याद आ रहा हो तो the living world chapter में सबसे पहले अपन जब ग्रोथ पढ़ते हैं तो अपन देखते हैं कि प्लांट शो अनलिमिटेड ग्रोथ, पादपों के अंदर असीमित वृद्धि होती है, पादपों में असीमित वृद्धि होती है due to presence of meristematic tissue, क्योंकि उसमें जीवन भर जीवन पर्यंत वृद्धि होती रहती है, क्योंकि उसमें विभज्योतकीय ऊतक पाए जाते हैं, Meristematic tissue पाए जाते हैं। While animal show limited growth, हम एक लिमिटेड ग्रोथ शो करते हैं। अब मैं ऐसा नहीं है कि मैं बढ़ता ही जाऊंगा बढ़ता ही जाऊंगा। अब यूं मत निकाल मतलब निकालना कि सर जो मोटे होते हैं वो तो फैलते जाते हैं, मोटे होते हैं वो फैट डिपोजिशन की वजह से होते हैं, ठीक है। प्लांट की तरह थोड़ी ना फैल रहे हैं कि प्लांट की आपने तो ब्रांचेज कट कर दी प्लांट की, तो अगले साल फिर से ब्रांचेज आ जाएंगी, ऐसा होता है क्या? ऑर्गन काट दो नए आ गए, एनिमल्स में नहीं होता। रीजनरेशन की पावर कुछ एनिमल में होती है, वो भी बहुत कम, ठीक है ना, एक्सेप्शन के तौर पर कह सकते हो आप। और हमारे अंदर भी बहुत ही कम रीजनरेशन की पावर होती है। प्लांट में तो वापस से रीजनरेट हो जाती है सेल, हर साल नई ग्रोथ होती है। तो प्लांट अनलिमिटेड ग्रोथ शो करते हैं क्योंकि प्लांट के अंदर Meristematic tissue होते हैं और हर जगह Meristematic tissue नहीं होते हैं, तो ग्रोथ जो होती है वो प्लांट में रेस्ट्रिक्टेड भी होती है, सीमित होती है, कुछ एरिया में सीमित होती है। मतलब कुछ स्पेसिफिक रीजन होंगे प्लांट के अंदर जहां पर प्लांट ग्रोथ शो कर रहा है, ठीक है, उन रीजन को क्या कहते हैं? Meristem कहते हैं। तो आप यूं कह सकते हो कि growth in plant highly restricted to specialized region, growth in plant, growth in plant साथ साथ में लिख लेना, growth in plant highly restricted, highly restricted to special region, ठीक है ना, सीमित होती है विशिष्ट क्षेत्रों में, विशिष्ट क्षेत्रों में सीमित होती है। तो जो एक्टिवली डिवाइडिंग सेल होती है उन सेल को Meristem कहा जाता है या Meristematic tissue कहा जाता है। एक्टिवली डिवाइडिंग सेल और actively dividing group of cell, ठीक है, actively dividing group of cell called meristematic tissue. अच्छी डेफिनेशन है, बहुत शानदार डेफिनेशन है, ठीक है। Actively dividing group of cell called meristematic tissue. Clear हुआ यहां तक? <clears throat> Clear हुआ ना यहां तक कि प्लांट के अंदर ग्रोथ जो होती है वो स्पेशल रीजन में रेस्ट्रिक्टेड होती है, हर जगह नहीं हो रही होती है, हर जगह ग्रोथ नहीं। जनरली ग्रोइंग पॉइंट कौन से होते हैं? टिप पॉइंट, अपेक्स पॉइंट जो होते हैं, रूट अपेक्स, शूट अपेक्स, शीर्ष भाग जो होते हैं, शीर्षस्थ भाग जो होते हैं, वो वृद्धि कर रहे भाग होते हैं, ठीक है ना। जो मैच्योर रीजन होते हैं उनमें फिर Secondary growth होती है। <clears throat> दो तरह की ग्रोथ होती है प्लांट में जनरली, डाइकोट के अंदर आप देखो तो, जहां प्राइमरी ग्रोथ किसको रिप्रेजेंट करती है? लेंथ में ग्रोथ होना, लेंथ के अंदर लंबाई में वृद्धि होना प्राइमरी ग्रोथ है। चौड़ाई में विड्थ, सर्कुलर विड्थ का बढ़ना गिर्डल फॉर्म में क्या है? Secondary growth है, ठीक है। तो स्पेशल रीजन में कुछ क्षेत्र प्रेजेंट होते हैं, जैसे ग्रोइंग पर एपिकल Meristem हो गया, और Secondary growth के लिए कैम्बियल सेल हो गई, एधा कोशिकाएं, कैम्बियम कोशिकाएं, ठीक है। तो रेस्ट्रिक्टेड होती हैं विशिष्ट क्षेत्रों में, जहां पर एक्टिवली डिवाइडिंग सेल का ग्रुप होता है, उन्हें Meristematic tissue कहते हैं, उन्हें Meristematic tissue कहते हैं। तो Meristematic tissue जो शुरू से प्रेजेंट होते हैं वो प्राइमरी Meristematic tissue होते हैं, और जो परमानेंट सेल के डी डिफरेंशिएशन से बनते हैं उन्हें क्या बोलते हैं? सेकेंडरी Meristem बोलते हैं। तो वो अपन आगे पढ़ेंगे। जो फ्रेशर बच्चे लेक्चर देख रहे हैं इलेवेंथ के, वो थोड़ा सा धैर्य बनाए रखें, आप जैसे ही सेकंड और थर्ड लेक्चर तक जाओगे तो आप कंप्लीटली समझने लग जाओगे। ये लेक्चर मतलब उन बच्चों को अच्छे से क्लियर हो रखा है हो रहा है जिन बच्चों ने इलेवेंथ पढ़ रखी है, ठीक है ना, क्योंकि उनको ऑलरेडी इन चीजों के बारे में पता है। लेकिन दो लेक्चर आप आगे जाओगे तो आपको भी ये चीजें क्लियर हो जाएंगी। तो इसमें टेंशन मत लेना कि जो मैं शब्द बोल रहा हूं कैम्बियम, सेकेंडरी Meristem, ये क्या है, ये पता चल जाएगा आपको आगे। तो ये है Meristem. अगर आप इसके कैरेक्टर के बारे में बात करें कि Meristem की सेल जो होती है वो किस तरह की होती है, तो सेल जो होती है वो जनरली आइसोडायमेट्रिक होती है। मेरिस्टेमेटिक सेल जो होती है, मेरिस्टेमेटिक सेल्स आइसोडायमेट्रिक होती है, आइसोडायमेट्रिक, ठीक है। आइसोडायमेट्रिक होने का मतलब जिसका डायामीटर जो है वो लगभग समान हो, आप यूं कह सकते हो नियर बाय ओवल राउंड लगभग, ठीक है ना, उसे आइसोडायमेट्रिक कहते हैं। थिन सेलुलोजिक वॉल होती है, सेकेंडरी सेल वॉल नहीं पाई जाती। Thin cellulosic wall, thin cellulosic wall, secondary wall नहीं होती है अभी तक, क्योंकि फ्रेश एकदम नई सेल होती है। Secondary wall absent, ठीक है, तो सेल कैसी होती है? आइसोडायमेट्रिक होती है और वॉल जो होती है वो सेलुलोज की बनी होती है, सेकेंडरी वॉल एब्सेंट होती है। यहां तक क्लियर है? आगे नेक्स्ट देखते हैं। तो मेरिस्टेमेटिक सेल है यहां पर, हाईली डिविजिबल सेल है, लगातार कॉन्टिन्यूअस स्टेट ऑफ डिवीजन में है। तो जब सेल डिवीजन कर रही होती है, जब सेल डिवीजन कर रही होती है तो सेल को सबसे ज्यादा बायोमोलिक्यूल बनाने पड़ते हैं। ठीक है, ये तो आप सेल डिवीजन में पढ़े हो ना, जब सेल डिवीजन कर रही होती है तो सेल को सबसे ज्यादा बायोमोलिक्यूल सिंथेसाइज करने पड़ते हैं। तो मेटाबॉलिकली एक्टिव सेल होती है ये, ठीक है ना, मेटाबॉलिकली एक्टिव सेल होती है। तो आप यूं कह सकते हो मेरिस्टेमेटिक सेल जो होती है, मेरिस्टेमेटिक सेल, इसके पॉइंट लिखा रहा हूं कि मेरिस्टेमेटिक सेल जो होती है have rapid metabolic rate, rapid metabolic rate. Metabolism या उपापचय की दर जो होती है वो तीव्र होती है। विभज्योतकीय कोशिकाओं में उपापचय की दर तीव्र होती है। ठीक है, हिंदी वालों आइसोडायमेट्रिक को हिंदी में बोलते हैं समव्यासी, कि इसकी कोशिकाएं जो है वो समव्यासी होती है। ठीक है ना, कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है, पतली होती है, द्वितीयक भित्ति नहीं पाई जाती। ठीक है, उसके बाद में रैपिड मेटाबॉलिक रेट यानी तीव्र उपापचयी दर होती है, तीव्र उपापचयी दर होती है। क्योंकि क्योंकि डिवीजन करना है तो बायोमोलिक्यूल ज्यादा चाहिए, एनर्जी ज्यादा चाहिए। ठीक है भाई, एक सेल दो में बन रही है तो ऑब्वियस सी बात है रिक्वायरमेंट तो होगी। फिर सेल जो होती है वो कॉम्पैक्टली अरेंज्ड होती है, सेल कॉम्पैक्टली अरेंज्ड होती है, कॉम्पैक्टली अरेंज्ड। कॉम्पैक्टली अरेंज्ड का मतलब इंटरसेलुलर स्पेस नहीं पाए जाते, एकदम पास पास में, बिल्कुल टाइटली अरेंज्ड। इंटरसेलुलर यानी अंतरकोशिकीय अवकाश, intercellular space absent. Compactly arranged होती है तो इंटरसेलुलर स्पेस जो है वो नहीं पाए जाते। इंटरसेलुलर अंतरकोशिकीय अवकाश, अंतरकोशिकीय अवकाश नहीं पाए जाते, ध्यान रखना। ठीक है, डेंस साइटोप्लाज्म होता है, साइटोप्लाज्म जो होता है इन सेल का कैसा होता है? डेंस, डेंस साइटोप्लाज्म, सघन कोशिका द्रव्य। इन कोशिकाओं में सघन कोशिका द्रव्य होता है। क्यों? ऑब्वियस सी बात है, मेटाबॉलिज्म रेट जब ज्यादा है तो बायोमोलिक्यूल ज्यादा सिंथेसाइज हो रहे हैं, ज्यादा सिंथेसाइज हो रहे हैं, तो एक तरह से साइटोप्लाज्म में बहुत सारे मटेरियल कंटेंट है, तो साइटोप्लाज्म कैसा है? डेंस है। ठीक है, प्रोमिनेंट न्यूक्लियस होता है, प्रोमिनेंट न्यूक्लियस यानी साफ तौर पर दिखाई देने वाला, प्रोमिनेंट न्यूक्लियस। तो साइटोप्लाज्म कैसा है? साइटोप्लाज्म डेंस है, साइटोप्लाज्म डेंस है, प्रोमिनेंट न्यूक्लियस होता है, ठीक है ना। वैक्यूल अगर देखा जाए तो वैक्यूल जो होती है वो जनरली प्राइमरी जो Meristem होते हैं उनमें वैक्यूल या तो एब्सेंट होती है या बहुत ही छोटी होती है। वैक्यूल रिक्तिकाएं आइदर स्मॉल और एब्सेंट, रिक्तिकाएं या तो अनुपस्थित होगी या बहुत ही छोटी होगी, रिक्तिकाएं या तो अनुपस्थित होगी या बहुत ही छोटी होगी, ठीक है। फिर जो सेल, अब लगातार देखिए, लगातार डिवीजन के अंदर सेल है तो सेल पूरी डेवलप भी नहीं हो पाती है। शुरू में लिखवाया था इमेच्योर सेल है, इमेच्योर, तो इसके ऑर्गेनली जो होंगे वो भी इमेच्योर होंगे, लाइक एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो हो गई, ई आर हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया, हिंदी में बोलते हैं सूत्रकणिका, mitochondria not fully develop, not fully develop, ये पूर्ण विकसित नहीं होते। जो प्लास्टिड होते हैं, plastid are in proplastid stage, plastid जो लवक होते हैं वो भी पूर्व लवक अवस्था में होते हैं, प्रो स्टेज में होते हैं, प्रो प्लास्टिड स्टेज, ठीक है ना। Plastid are in a proplastid stage, यानी डेवलपिंग कंडीशन के अंदर है, डेवलपिंग कंडीशन के अंदर है। इर्गेस्टिक सबस्टांस जो होते हैं वो एब्सेंट होते हैं इसमें, I am P बच्चों, इन सेल के अंदर है एर्गेस्टिक सबस्टांस एब्सेंट होते हैं। एर्गेस्टिक सबस्टांस का मतलब क्या हुआ? जो नॉन प्रोटोप्लाज्मिक, जो प्रोटोप्लाज्म में एब्सेंट नहीं होते हैं, जनरली जो एसेंशियल नहीं होते हैं, उनको एर्गेस्टिक सबस्टांस कहा जाता है, एर्गेस्टिक सबस्टांस कहा जाता है। तो एर्गेस्टिक सबस्टांस नहीं पाए जाते। रिपीट कीजिए, मेरिस्टेमेटिक सेल कैसी होती है? रैपिड मेटाबॉलिज्म वाली, तीव्र उपापचय वाली होती है। साथ साथ बोलना बच्चों, लेक्चर साथ में याद हो जाना चाहिए, लेक्चर साथ में याद हो जाना चाहिए। कॉम्पैक्टली अरेंज्ड यानी संघनित रूप से व्यवस्थित, इंटरसेलुलर स्पेस एब्सेंट, अंतरकोशिकीय अवकाश नहीं पाए जाते। डेंस साइटोप्लाज्म, सघन कोशिका द्रव्य, सघन कोशिका द्रव्य, प्रोमिनेंट न्यूक्लियस, स्पष्ट केंद्रक होता है। वैक्यूल या तो छोटी होगी या एब्सेंट होगी। ऑर्गेनली जैसे कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, माइटोकॉन्ड्रिया पूर्ण विकसित नहीं होते, not fully develop. Plastid proplastid stage में होते हैं। एर्गेस्टिक सबस्टांस एब्सेंट होते हैं, जो नॉन प्रोटोप्लाज्मिक मटेरियल होता है, पदार्थ होते हैं, वो नहीं पाए जाते।
क्लियर बच्चों? चलिए आगे देखते हैं, कुछ फीचर और देखते हैं अपन इनका। Meristem आज अपन बेसिक फीचर इसके कंप्लीट कर लेंगे, आगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर अपन क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे। अब ये क्या होता है, एक अनडिफरेंशिएटेड tissue होता है। Meristematic cell undifferentiated tissue, undifferentiated tissue, undifferentiated tissue अविभेदित उत्तक, अविभेदित उत्तक। तो अनडिफरेंशिएटेड का मतलब क्या होगा? अनडिफरेंशिएटेड का मतलब होता है कि अभी इन कोशिकाओं को नहीं पता कि आगे चलकर क्या काम करना है। ये अभी मेरिस्टेमेटिक सेल है, ये डिफरेंशिएट होकर आगे अपना स्पेसिफिक फंक्शन करने लगती है। तो जब तक जब तक सेल अपना स्पेसिफिक फंक्शन करने ना लग जाए, जब तक वो अपना विशिष्ट कार्य करने ना लग जाए, तब तक वो अनडिफरेंशिएटेड या अविभेदित कोशिका होती है। ठीक है, तो डिफरेंशिएट होके क्या बनाएगी? परमानेंट टिश्यू बनाएगी। तो differentiate to form, differentiate to form permanent tissue, permanent tissue विभेदित होकर स्थायी उत्तक उत्पन्न करती है, विभेदित होकर स्थायी उत्तक उत्पन्न करती है। ठीक है, फिर जो मेरिस्टेमेटिक सेल होती है, मेरिस्टेमेटिक सेल जो होती है उनमें डिवीजन के समय, उनके अंदर डिवीजन के समय, at the time of division, at the time of division K I जो होता है वो बहुत ही लो होता है। Karyoplasmic index is low, ठीक है ना, कैरियोप्लाज्मिक इंडेक्स लो होता है और न्यू सेल का, new cell K I, karyoplasmic index जो है वो हाई होता है। कैरियोप्लाज्मिक इंडेक्स होता क्या है, ये इंपॉर्टेंट सवाल है बच्चों। कैरियोप्लाज्मिक इंडेक्स क्या होता है? बेसिकली देखिए कि जो साइटोप्लाज्म का, जो सेल का साइज होता है उसमें प्रेजेंट साइटोप्लाज्म का वॉल्यूम होता है, उसमें न्यूक्लियस का साइज होता है। ये चीजें जो है जरूरी होती है साम्य अवस्था में रहे। जब कैरियोप्लाज्मिक इंडेक्स लो हो जाता है तो सेल को डिवाइड करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि देखो भाई अगर एक न्यूक्लियस है, सेल बड़ी हो चुकी है, रिलेटिवली सेल का साइज जो है वो न्यूक्लियस से बड़ा हो चुका है। वैसे तो न्यूक्लियस से बड़ा ही होता है, बट मैं बात कर रहा हूं कि न्यूक्लियस जो है वो सेल को कंट्रोल रखता है, ठीक है। तो जब न्यूक्लियस उस सेल पर कंट्रोल नहीं रख पाता है, भाई सेल की जो सीमाएं हैं वो दूर दूर बढ़ चुकी है, सेल का साइज बढ़ चुका है। जिस तरह से होता है ना कि जैसे एक स्टेट है, स्टेट को डिस्ट्रिक्ट में बांटा जाता है, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट को हैंडल करने वाले अलग होते हैं, स्टेट को हैंडल करने वाले स्टेट डिस्ट्रिक्ट के थ्रू, उसी तरह से सिंपल यही मैकेनिज्म है। तो वहां तो न्यूक्लियस एक ही है, न्यूक्लियस एक पूरी सेल को कंट्रोल कर रहा है। अब सेल का साइज ज्यादा बढ़ गया तो अब न्यूक्लियस का उस सेल पर कंट्रोल नहीं रहा है, ठीक है, तो सेल की मेटाबॉलिज्म प्रॉपरली नहीं हो पाएगी, मेटाबॉलिज्म नहीं हो पाएगी तो मेटाबॉलिज्म को मेंटेन करने के लिए सेल को डिवीजन करना पड़ता है। तो Karyoplasmic Index जैसे ही लो होता है तो सेल की मेटाबॉलिक रेट जो है वो अफेक्ट होती है, फिर सेल डिवाइड हो जाती है और Karyoplasmic Index को मेंटेन करती है। तो आप यूं कह सकते हो कि Karyoplasmic Index जो है वो एक्सट्रीमली नेसेसरी होता है प्रॉपर मेटाबॉलिज्म के लिए। केआई जो है, Karyoplasmic Index बहुत अधिक जरूरी होता है किसके लिए? प्रॉपर मेटाबॉलिज्म के लिए, ठीक है ना। तो रिलेशनशिप होती है सेल साइज और न्यूक्लियस साइज की, कि सेल कितनी बड़ी है और उसके अंदर न्यूक्लियस कितना बड़ा है। तो ऑब्वियस सी बात है, नई सेल होगी वो सेल छोटी होगी, ठीक है, न्यूक्लियस की पूरी कमांड होगी तो केआई उसमें हाई होगा। और सेल जब थोड़ी डेवलप हो जाएगी, सेल जब थोड़ी डेवलप हो जाएगी, सेल का साइज बढ़ जाएगा, ठीक है, और न्यूक्लियस का साइज रिलेटिवली क्या हो रहेगा, छोटा रहेगा, तो धीरे धीरे केआई क्या होने लगेगा, लो होने लगेगा। जब केआई लो हो जाएगा, मेटाबॉलिज्म गड़बड़ाने लगेंगी, सेल को डिवीजन करना पड़ेगा, ठीक है। तो सेल की मेटाबॉलिक मेटाबॉलिज्म को प्रॉपर बनाए रखने के लिए केआई एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, Karyoplasmic Index एक महत्वपूर्ण कारक होता है, ठीक है। तो डिवीजन के टाइम केआई जो है वो लो होता है और नई सेल का केआई जो है वो हाई होता है। क्लियर बच्चों? <clears throat> यहां तक क्लियर है? फिर एक होती है इनिशियल्स, ठीक है, इनिशियल्स। इनिशियल्स क्या होती है? इनिशियल, इनिशियल पढ़ा होगा आपने, रे इनिशियल हो गई, ठीक है ना। तो इनिशियल्स जो है वो वो सेल होती हैं जो अपने जीवन भर विभाजन करती है, ठीक है ना, जो जीवन भर विभाजन करती है। Meristematic cell which retain capacity of division, meristematic cell, meristematic cell which retain which retain capacity of division, capacity of division throughout life span, throughout life span. जीवन भर जिनके अंदर विभाजन की क्षमता मौजूद रहती है उन्हें इनिशियल या इनिशिएटिंग सेल कहते हैं, ठीक है ना। ऐसी मेरिस्टेमेटिक सेल, भाई जनरली अपन ने क्या लिखा है, जनरली अपन क्या देखते हैं कि ये अनडिफरेंशिएटेड टिश्यू होता है, Meristem जो होता है वो अनडिफरेंशिएटेड टिश्यू होता है और डिफरेंशिएट होकर परमानेंट टिश्यू को बनाता है। अनडिफरेंशिएटेड टिश्यू है तथा डिफरेंशिएट होकर परमानेंट टिश्यू को बना रहा है, ठीक है। तो ऐसी सेल जो लगातार डिवीजन की स्टेट में ही रहती हैं उन सेल्स को क्या कहा जाता है, इनिशियल्स कहते हैं। क्लियर, कोई दिक्कत? ये बेसिक फीचर है किसके, मेरिस्टेमेटिक सेल के। तो मैं बच्चों जैसे ही बोर्ड से साइड हटता हूं ना, भाई मेरी तो आप तक आवाज पहुंचनी चाहिए, जो लिखा हुआ है बोर्ड पे आपको दिखाई दे रहा है अच्छे से। तो मैं जैसे ही बोर्ड से साइड में हटता हूं आप स्क्रीनशॉट ले लिया करो, या फिर जो स्टेटमेंट मैंने लिख रखे हैं उन स्टेटमेंट को साथ में लिख लिया करो, ताकि आपको एक्स्ट्रा टाइम इसके लिए नहीं देना पड़ेगा। इसीलिए मैं बोर्ड के सामने ज्यादा नहीं रहता हूं, ठीक है ना। तो इसको नोट डाउन कर लीजिए। तो आज अपन ने क्या पढ़ा बच्चों, आज अपन ने क्या क्या चीज पढ़ी, आज अपन ने बेसिक फीचर पढ़े हैं किसके, मेरिस्टेमेटिक tissue के, और बेसिक हिस्ट्री के बारे में डिस्कस किया। तो एक बार मेरे साथ रिपीट कीजिए फटाफट। Meristematic tissue जो है वो कैसा है? Meristematic tissue इमेच्योर टिश्यू है, अपरिपक्व है, लगातार विभाजन की अवस्था में रहता है, लगातार डिवीजन की स्टेट में रहने वाला टिश्यू जो है वो Meristematic tissue है, ठीक है। अब प्लांट के अंदर ग्रोथ जो होती है वो रेस्ट्रिक्टेड होती है, विशिष्ट क्षेत्रों के अंदर पाई जाती है, और उस क्षेत्रों में विभाजनशील कोशिकाएं क्या कहलाती हैं, उन कोशिकाओं का समूह Meristem कहलाता है। फिर मेरिस्टेमेटिक सेल कैसी है, शेप साइज कैसा है, नियरली आइसोडायमेट्रिक है भाई, समव्यासी प्रकार की है, सेल वॉल सेलुलोज की है, पतली है, थिन है, सेकेंडरी वॉल जो होती है वो नहीं होती, मेटाबॉलिज्म रैपिड होती है, उपापचयी क्रियाएं बहुत ज्यादा हो रही होती हैं, कॉम्पैक्टली अरेंज्ड होती हैं, यानी अंतरकोशिकीय अवकाश, दो कोशिकाओं के बीच में जगह नहीं पाई जाती, सघन रूप से व्यवस्थित होती है, कॉम्पैक्टली अरेंज्ड होती है, कॉम्पैक्टली अरेंज्ड होती है। फिर सेल ऑर्गेनली जो होते हैं वो वेल डेवलप नहीं होते, लाइक एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, माइटोकॉन्ड्रिया, वो पूर्ण विकसित नहीं होते हैं। प्लास्टिड जो हो गए वो प्रोप्लास्टिड स्टेज के अंदर रहते हैं। इरगैस्ट्रिक सबस्टांस जो नॉन प्रोटोप्लाज्मिक सबस्टांस हैं वो भी नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। अनडिफरेंशिएटेड टिश्यू है, अविभेदित ऊतक है, और विभेदित होने के बाद किसको बनाएगा, विभेदित होने के बाद में परमानेंट टिश्यू यानी स्थायी ऊतक को बनाएगा, ठीक है। मेरिस्टेमेटिक सेल का जो के आई इंडेक्स होता है वो डिवीजन के समय लो होता है और नई सेल का क्या होता है, हाई होता है। तो के आई Karyoplasmic Index जो है वो क्या होता है, वो सेल का साइज और न्यूक्लियस का साइज, को डिफाइन करता है। और के आई किस लिए नेसेसरी है? मेटाबॉलिज्म को बनाए रखने के लिए, प्रॉपर मेटाबॉलिज्म को बनाए रखने के लिए के आई एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। और इनिशियल्स क्या होती हैं? ऐसी मेरिस्टेमेटिक सेल जो जीवन भर विभाजनशील अवस्था में रहती हैं उन्हें इनिशियल्स कहा जाता है। क्लियर बच्चों? तो ये है Meristem की जनरल एक इंट्रोडक्शन, हिस्ट्री और Meristem की सेल के फीचर। नेक्स्ट अपन आगे पढ़ेंगे पोजीशन के बेसिस पे, फंक्शन के बेसिस पे, ओरिजिन के बेसिस पे Meristem किस तरह के होते हैं और उन Meristem के फंक्शन क्या क्या हैं। सो आज के लिए इतना ही बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा हो तो आप लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब करें, अपना फीडबैक जरूर दें, अच्छा नहीं लगा हो तो कमियां जरूर बताएं, ठीक है। हम इंप्रूव करने की कोशिश करेंगे और खुद को इंप्रूव करते रहना चाहिए। सो, इसी के साथ आज का लेक्चर खत्म करते हैं बच्चों। टाटा, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।